Friends Shantanu, welcome to Santanu birds care. Friends आज का टॉपिक बहुत ही वाइटल है क्योंकि हम लोग हर कोई ब्रीडर है और ब्रीड पे बर्ड्स को ले आके हम लोग बिठाते हैं। तो प्रेगनेंसी के बिफोर और आफ्टर कैसे ख्याल रखना पड़ेगा फीमेल बर्ड को, इस पे हम चर्चा करेंगे, बात करेंगे। जितना मेरा नॉलेज है उसी के हिसाब से शेयर करेंगे, चाहे छोटे बर्ड्स को हो या आपका कनूर बर्ड्स, ये सारे चीज़। देखिए प्रेगनेंसी बर्ड्स का हो या ह्यूमन का हो, एक एक वाइटल टाइमिंग होता है जो उस टाइम पे फीमेल को, क्योंकि संसार का नेचर का नियम अनुसार फीमेल ही एकमात्र मतलब जन्म दे सकते हैं। उसका मालिक ने या नेचर ने उसको ये क्षमता हर फीमेल को, चाहे इंसान रूप में हो या कोई एनिमल रूप में हो या बर्ड्स हो, तो इसीलिए इसका रेस्पेक्ट भी होना चाहिए एक फीमेल का, इसीलिए क्योंकि हर कोई जो फीमेल है उसका रेस्पेक्ट ज़रूर हम लोगों को करना चाहिए। हम लोग एक मतलब एडुकेटेड समाज में रह रहे हैं, लेकिन ये हम ऐसे कोई गलत टॉपिक में नहीं जाएंगे, मतलब इस टॉपिक में इसमें ही रहेंगे। मैं थोड़ा सा बोल लूँ, जिस एडुकेशन मतलब एडुकेटेड समाज में हम लोग रह रहे हैं, इधर रेस्पेक्ट ज़रूर होना चाहिए। तो आज का हम लोगों का टॉपिक है बर्ड्स। तो बर्ड्स का प्रेगनेंसी के टाइम पे जब वो ब्रीड पे जा रहे हैं, मैं ये भी एक वीडियो लेकर आऊँगा क्योंकि मैं लव बर्ड स्पेशलाइजेशन कर रही हूँ, अभी भी बहुत सारे किया, अभी भी उसमें स्टडी जारी है। जो ब्रीडिंग टाइम पे लव बर्ड में ही ज़्यादा हम मतलब बाकी बर्ड्स को ऊपर अगर वीडियो बनाने बोले तो बोलूँ, मैं ज़रूर बता पाऊँगा, लेकिन मेरा पसंदीदा बर्ड्स है लव बर्ड, छोटे रूप में चीज़ का है। तो उसी के हिसाब से मेल या फीमेल को क्या कौन मतलब आकर्षण करते हैं। देखिए एक फीमेल मेल को आकर्षण करते हैं, थोड़ा सा बोल लूँ, फीमेल का हेल्थ सही, सॉरी मेल का हेल्थ सही होना चाहिए, चेस्ट फूला हुआ होना चाहिए, उसका चलना फिरना सही होना चाहिए, तभी जाके एक female love bird male love bird को पसंद करते हैं। ये हम लोग सोचते हैं ना कुछ भी लगा दीजिए यार हो जाएगा। जैसे ह्यूमन में भी सेक्सुअल चीज़ कभी-कभी चीज़ें ज़्यादा होता है कुछ ह्यूमन में, चाहे वो लड़का हो लड़की, वैसे ही बर्ड्स में भी देखा जाता है, मैंने स्टडी में देखा ये रिसर्च में, उसके भीतर भी। इसीलिए कुछ भी कोई भी मेल के साथ फीमेल लगा दीजिए, मेल फीमेल के साथ मेल को लगा दीजिए, ब्रीड कर लेता है, क्योंकि उसका जो रिक्वायरमेंट्स है, शारीरिक रिक्वायरमेंट्स, वो अगर स्ट्रॉन्ग मतलब स्ट्रॉन्ग होगा तो ब्रीड कर लेंगे। लेकिन अगर एक जेन्युइन बंदा है, सॉरी जेन्युइन बर्ड्स है जिसको बॉन्डिंग पेयर बोला जाता है, फीमेल मेल को पसंद करते हैं, मेल का गेटअप, चेस्ट का जो चाहे बैठने के बाद जो चेस्ट फूला हुआ रहना चाहिए, उसका चलना फिरना उड़ना सब कुछ उसको अगर पसंद आएगा तभी उसको जाके वो मेंटली फिजिकली अटैचमेंट होता है। ये आप खुद में घर में भी स्टडी करके देख सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रेगनेंसी के टाइम पे जब आप फीमेल प्रेग्नेंट हो रहे हो, ब्रीड कर रहे देख रहे हो, सॉफ्ट फूड एक फूड उस टाइम पे ज़्यादा दीजिए, क्योंकि उस सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम फीमेल में होता है। मेल का क्या है, कोई भी सिचुएशन पे मेल तो मेटिंग करके छोड़ देते हैं, उसके बाद उसका जो जो मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है मर्द को मतलब नेस्टिंग को थोड़ा सा सिक्योर करना, बहुत सारे चीज़ें। फीमेल उस टाइम पे क्या करते हैं, अपने शरीर में जो कुछ भी लिया है उस जब एक फॉर्मेशन हो जाता है बहुत ही केयरफुली अपने आप को खुद को रखते हैं। तो इसीलिए ये जो ये बात है ना, जो ब्रीडिंग टाइम पे आपको बाहर का लोग या बाहर का कोई भी एक्टिविटीज़ अपने ब्रीडिंग सेटअप पे अलाउ नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आपका बर्ड्स मतलब ह्यूमन अटैचमेंट नहीं है या जैसे बहुत बर्ड्स देखिएगा डरते हैं, तो अगर इधर उधर हो जाएगा तो मतलब प्रॉब्लम हो सकता है। और उसके साथ साथ प्रेगनेंसी के टाइम पे एक भी फूट के वो मर भी सकता है। इसीलिए देखिएगा जो एक लोडेड फीमेल है वो केज नेट को पकड़ पकड़ के आगे, चाहे वो बजीज हो लवबर्ड्स हो कुछ भी हो, केज फ्लोर को सॉरी केज का जो नेट होता है। फ्रेंड्स एक फ़ोन आ गया था तो मेरे वाइफ के फ़ोन पे, इसीलिए कट करना पड़ा। तो उस टाइम पे केज नेट को पकड़ पकड़ के जाते हैं, ज़्यादा लोड हो जाता है। तो इस टाइम पे आपको खाने पीने में ज़रूर ध्यान दीजिए, सॉफ्ट फूड अच्छा तरीके से प्रोवाइड कीजिए, जिसमें फाइबर, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, जिसमें फाइबर और vitamin D, vitamin A and E और कैल्शियम एक सही मात्रा में हो, और भी बाकी जो मिनरल्स है। और, और एक चीज़ आयरन टॉनिक, क्योंकि ब्रीडिंग टाइम पे मैंने एक वीडियो बनाया था, आयरन टॉनिक का सहारा ज़रूर रखना चाहिए, क्योंकि इस टाइम पे फीमेल में एनीमिक एक चीज़ देखा जाता है। अगर एनीमिक होगा तो बच्चा दुर्बल आएगा, मतलब रिकेट आएगा, मर भी सकता है। तो इसीलिए मैं भी क्या करता हूँ, नेचुरली क्या करता हूँ, जैसे आप लोगों को बोला था कुलेखारा का पत्ता भी गाढ़ा बना के सप्ताह में एक दो दिन प्रोवाइड कर सकते हो। अगर होम्योपैथिक में है तो आप चाइना या अविनाशा टाइप है, ये सारे चीज़ में खून का मात्रा ज़्यादा है, सॉरी सॉरी आयरन का मात्रा ज़्यादा है, ये आप प्रोवाइड कर सकते हो। तो हम लोग नेचुरल और homeopathic में बताएंगे क्या करना है, और लास्ट में एलोपैथिक में बता दूंगा, जो जिसको जो मर्जी वो करो। तो इस टाइम पे खाने पीने में ज़्यादा ध्यान दीजिए, एक फूड ज़रूर प्रोवाइड कीजिए, स्प्राउट फूड प्रोवाइड कर सकते हो ब्रीडिंग टाइम पे, बहुत उसमें फाइबर होता है और प्रोटीन का सोर्स होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है और विटामिन्स का जो सोर्स ने अभी नाम लिया वो भरपूर मात्रा में होता है। चना को स्प्राउट करो, गेहूं को स्प्राउट करो, मूंग दाल को स्प्राउट करो, ये सारे चीज़ स्प्राउट, बाजरा को स्प्राउट करो या माइलो को स्प्राउट, ये सारे स्प्राउट करके देने से बहुत फ़ायदेमंद होता है फीमेल या मेल के बॉडी में, ज़्यादातर फीमेल में। ये गया सॉफ्ट फूड के पार्ट। सॉफ्ट फूड को दो बार भी दे सकते हैं और सीड्स मिक्स में कैनारी को थोड़ा सा बढ़ा दीजिए और मिलेट को भी थोड़ा सा, क्योंकि ऑयल कंटेंट शरीर में कमी होने की वजह से एक घूम भी सकता है, एक फर्टिलिटी भी नहीं आ सकता है, तो ये पोर्शन में भी ध्यान रखिए।
फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। नेचुरली इस टाइम पे बर्ड्स बहुत ही डिप्रेस फील करते हैं। एक तो है उसके शरीर में दूसरा शरीर का जन्म हो रहा है, उसके साथ साथ देखिए एक, एक अगर मेरे हिसाब से एक का जो लिक्विड है वही बच्चा है, वो अगर सेक के मतलब हैचिंग करके हीट दे के उसको बॉडी फॉर्मेशन होता है नेचुरली तरीके से, नेचुरल तरीके से। तो इस टाइम पे खाने पीने पे मेन फोकस खाने पीने में होना चाहिए। उसके साथ साथ homeopathy में अब विटामिन बी कॉम्प्लेक्स को भी उस टाइम पे मतलब देखिए मल्टीविटामिन कैल्शियम की इस टाइम पे ज़रूरत है, तो खाने के माध्यम से अगर जो जो खाना मैंने आप लोगों को सजेस्ट किया ये खाना दे रहे हो तो मल्टीविटामिन पूरा हो रहा है। और एक बात ध्यान लगा के सुनिए, जो लोग वी प्लस यूज़ कर रहे हो आँख बंद करके यूज़ करो, इसमें सब कुछ दिया हुआ है आपका, देखिएगा रिजल्ट आप देख लीजिए, मैं ज़्यादा नहीं बोकूँगा क्योंकि लोग सोचेंगे खुद का फूड है इसीलिए प्रमोशन कर रहे हैं। आप खुद देख लीजिएगा, अभी भी देख पहले भी देख चुके हो, अभी नया जो वी प्लस जा रहा है उसको देख लीजिएगा क्या उन्नति उसमें किया है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए आपके पास वी प्लस नहीं है तो ठीक है, बहुत अच्छा बात है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तब एबिनस सॉरी आपका दामियाना, जेलसिंग और कैलकेरिया फॉस 200 को यूज़ कीजिए, सिक्स एक्स को नहीं, क्योंकि 200 लिक्विड होता है, बहुत बढ़िया काम करते हैं। उसके साथ साथ बीच में जब प्रेग्नेंट हो रहे हैं, मतलब लोडेड हो गया, एक लोडेड हो गया, एविना सटाइवा को यूज़ कीजिए। और उसके साथ साथ बीच बीच में कभी कभी कालीफॉस सिक्स एक्स दोपहर के टाइम पे, मतलब जब मान लीजिए आप सेटअप बंद करने से एक घंटा पहले पहले पानी में घोल के दे सकते हो टैबलेट फॉर्मेशन में। इसमें क्या हो, उसका नींद अच्छा आएगा, और नींद अच्छा आएगा तो डिप्रेस ज़्यादा नहीं होगा। ये गया homeopathy के हिसाब से, सॉरी फ्रेंड्स, homeopathy के हिसाब से ये है, मतलब प्रेग्नेंट हो रहा है इस टाइम पे जब एग लेइंग पे अभी अब तक नहीं आया। और उसके साथ साथ अगर आप नेचुरली सोचिए तो अदरक का पानी प्रोवाइड करो, आप तुलसी का पानी प्रोवाइड करो, क्योंकि ये सारे चीज़ में भरपूर मात्रा में कैल्शियम और विटामिन्स का सोर्स होता है। तुलसी में तो विटामिन ई होता है, ब्रीडिंग पे बहुत सहायक मतलब हेल्प करते हैं। विश्वास कीजिए मेरा तो नेचुरल चलता है, तो तुलसी प्रोवाइड करने से बर्ड ब्रीड पे आते हैं। देख लीजिएगा सही से तुलसी का मात्रा प्रोवाइड करो तो बर्ड्स ब्रीड पे आ जाएगा। उसके साथ साथ अब कभी-कभी अजवाइन का पानी यूज़ कीजिए, उसमें क्या होगा, डाइजेशन सिस्टम सही रहेगा तो बर्ड्स भी आपका सही होगा, तंदुरुस्त होगा, न्यूट्रिशन शरीर में लगेगा। तो मान लीजिए एग लेइंग शुरू हो गया, तो एग लेइंग शुरू के टाइम पे कैल्शियम का सपोर्ट देना चाहिए, तो कैलकेरिया फॉस 200 चल रहा है, इधर दामियाना जेलसिंग चल रहा है, जो बर्ड्स को मूड पे लाने आने के लिए फिजिकली मेंटली मतलब ब्रीड करने का हेल्प करते हैं। एक लोडेड कम मतलब वो लोड है, एग लेइंग मतलब पाँच छः दिन ले कर देने के बाद तो ब्रीडिंग रोक देते हैं।
फिर भी मैं सजेस्ट करूँगा कैल्शियम में कैलकेरिया फॉस 200 को थोड़ा सा और दो दिन देखिए आप ऑफ कर दीजिए, और इधर एविना सटाइवा में ये सारी चीज़ आपका शुरू होगा, मतलब लॉन्ग टाइम शुरू होगा। हर दिन प्रोवाइड नहीं करना पड़ेगा, कर भी सकते, इसमें कोई बुराई नहीं है, कोई साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि आप तो एक साल के लिए यूज़ नहीं कर रहे, आप ज़्यादा से ज़्यादा फिफ्टीन डेज़ के लिए यूज़ करोगे। तो ये सारे चीज़ ज़रूर करना। फिर आफ्टर ब्रीडिंग मतलब एग लेइंग हो जब हो जाता है, फीमेल का बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाता है जो कैसे भी करके इस सही टेम्परेचर, क्योंकि बाहर का टेम्परेचर में हम लोगों का कोई हाथ नहीं है जो हम कंट्रोल कर सके रेगुलेटेड जैसे। अभी देखिए, अभी तो वेदर ऐसे है, आगे आगे जैसे हम लोग आगे बढ़ेंगे वेदर भी ख़राब होता जाएगा। ठंडी के मौसम में गर्मी बढ़ेगा, गर्मी में मौसम में बारिश आएगा, ये सारे हैफाजत होता रहेगा। तो हम लोग को कंट्रोल करना है। इसी सिचुएशन पे जब देखिएगा टेम्परेचर अप डाउन हो रहा है तो बर्ड्स का मूड का भी परिवर्तन होता है, तो और फीमेल का रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाता है, क्योंकि उसको बच्चों को जन्म देना है, एक को सेकना है। एविना सटाइवा चलेगा, उसके साथ साथ आप अल्फा अल्फा को यूज़ कीजिए, क्योंकि अल्फा अल्फा एक ज़बरदस्त मेडिसिन है इस टाइम पे न्यूट्रिशन को स्टेबल रखने के लिए बॉडी में। और बीच में आप अदरक का पानी, आप तुलसी का पानी, आप अजवाइन का पानी, ये सारी चीज़ देते रहिए, क्योंकि उसका ट्रेस ना है। या आप लिप्ट सॉरी आपका अरे बोलिए ना ग्रीन टी भी यूज़ कीजिए, क्योंकि चाय की भी ज़रूरत है। मैं कभी-कभी ये जो बच्चा जिसका हो रहा है सुबह सुबह टाइम पे मैं ग्रीन टी प्रोवाइड कर देता हूँ। जैसे हम लोगों का एक रिफ्रेश मेजर होता है ना, हम लोग सुबह उठ के जो चाय पीते हैं उसको भी देना चाहिए रिफ्रेशनिंग के लिए। देखिए जब आप एक बर्ड्स को खुद को जैसे फील करोगे ना, हम ये नहीं बोल रहे उसको चाय में दूध लगा के पिला दीजिए या कैडबरी पिलाइए या अच्छा खासा बिस्कुट्स पिलाइए या बिरयानी खिलाइए, ऐसे नहीं। जो नेचुरल चीज़ है जो हम लोग खाते हैं वेजिटेबल्स, ये सारी चीज़ ज़रूर प्रोवाइड करना चाहिए। ग्रीन टी के ऊपर ऑलरेडी मेरा वीडियो है, ग्रीन टी ज़रूर प्रोवाइड कीजिए। तो इसमें फ़ायदा आपका बर्ड्स का ही होगा। देखिएगा बहुत ही डिप्रेस नहीं होगा। और बीच बीच में अगर ये सारे चीज़ कर रहे हो, नहीं कर पा रहे हो, तो कालीफॉस सिक्स एक्स को ज़रूर यूज़ करो, नींद अच्छा आएगा, डिप्रेशन महसूस नहीं करेगा। तो ये सारे चीज़ हम लोग अगर करें, हम लोगों का बर्ड्स फीमेल जो है हेल्दी भी रहेगा। और जब ब्रीडिंग लेग लेइंग हो जाने के बाद भी sprout food, egg food, green vegetable ज़रूर प्रोवाइड करना, क्योंकि वो बीच में कभी टाइम पे आके वो खाना ज़रूर खाएगा। अगर उसका डाइजेशन ट्रैक या डाइजेशन सिस्टम हम लोग सही रख पा रहे हैं तो खाने के लिए आता है। हम लोगों के घर में भी ऐसे ही होता है, मेरे घर में। तो ये टोटल एक आइडिया हमने शेयर किया आप लोगों के साथ, ये ज़रूर कीजिए। देखिएगा जो फीमेल एग लेइंग के टाइम पे बहुत सारे फीमेल मेरे पास रिपोर्ट है, दादा बॉक्स ओपन करके देखा फीमेल मरे पड़े हैं, ये सारे चीज़ बंद हो जाएगा, क्योंकि इस टाइम पे फीमेल को न्यूट्रिशन की ज़रूरत है, आराम की ज़रूरत है, मेंटली एंड फिजिकली दोनों को हम लोगों को ही प्रोवाइड करना पड़ेगा ये सारे माध्यम से। तो चलिए आज इतना ही, जुड़े रहिए चैनल के साथ, आगे जाके और भी नॉलेजेबल वीडियो मिलते रहेंगे। नमस्कार।